Hello friends, welcome to my channel nursing study. तो आज की वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे digestive system का यूनिट। तो हम प्रीवियस टू वीडियो इसमें कर चुके हैं, digestive system की टू वीडियो हो चुकी हैं। इसमें हमने बेस अपना पढ़ लिया है, बेसिक पॉइंट्स क्या होते हैं digestive system के। Then इसके बाद हम एक्सेसरी ऑर्गन्स स्टार्ट कर रहे हैं कि, कि कौन कौन से ऑर्गन digestive system में वर्क करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हम स्टार्ट करेंगे इसमें mouth से स्टार्ट करेंगे। तो इसमें आ जाएगा mouth, tongue एंड teeth. तो फर्स्ट है mouth. तो इसमें फर्स्ट पॉइंट है initial point of the entry of the food into the GI tract. तो सबसे एंट्री पॉइंट कौन सा होता है? Mouth. फूड हम कहाँ से लेते हैं? Mouth से लेते हैं। तो ये एंट्री पॉइंट होता है जीआई ट्रैक का। GI tract means gastrointestinal tract, जिसके थ्रू फूड हमारे digestive system के अंदर जाता है। तो mouth से ही स्टार्ट होता है। सेकेंड पॉइंट है is the first site for beginning the breakdown of the food into the constituent molecules. तो ये फर्स्ट साइट है, यानी ये एक, वो एक पहली जगह है जहाँ पर फूड्स का ब्रेकडाउन होना शुरू होता है। आप जैसे कि हम सब जानते हैं कि जो भी हम भोजन लेते हैं वो अपने मुंह में डालते हैं, उसके बाद उसको हम च्विंग करते हैं, यानी कि उसको हम चबाते हैं। चबाते हैं मतलब उनका ब्रेक डाउन करते हैं, बिल्कुल उसको छोटे छोटे टुकड़ों में हम बारीक कर देते हैं। Then उसके अंदर क्या क्या होता है? Lipid, lipids, fatty acid, carbohydrates, simple sugar, protein, amino acid, ये सारे क्या हैं इन फूड के अंदर प्रेजेंट होते हैं for absorption into the body. और इनको हम छोटे ब्रेकडाउन में क्यों करते हैं? ताकि इनको अब्जॉर्प्शन में हेल्प हो सके। थर्ड पॉइंट है कंसिस्ट ऑफ लिप, इसके अंदर क्या क्या आते हैं? Lips, cheeks, tongue, teeth, salivary gland and palate. तो ये सारी चीज़ें mouth के अंदर आती हैं। फोर्थ पॉइंट है linked with a thick stratified squamous epithelium. तो ये किससे बना होता है? Thick stratified squamous epithelium tissue से ये बना होता है। तो हम इसको डायग्राम से समझेंगे। ये देखिए, ये है डायग्राम, mouth का डायग्राम। तो इसमें क्या क्या आ जाएगा? Lips, cheeks, teeth and vulva, tongue. तो ये सारा पूरा हमारा mouth का पूरा डायग्राम है। ये ये tongue है एंड ये जो सेंटर में आपको दिख रहा है ये है वल्वा, उसके बाद ये teeth है एंड सबसे ऊपर लिप्स। उसके बाद एक चीज़ बहुत समझने वाली, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, soft palate and hard palate. तो इसमें हमेशा कंफ्यूजन रहती है स्टूडेंट्स को कि सॉफ्ट पैलेट कौन सा होता है और हार्ड पैलेट कौन सा होता है।
तो सबसे पहले हम जानेंगे हार्ड पैलेट। हार्ड पैलेट बिल्कुल teeth के बिल्कुल पीछे का जो हिस्सा होता है। आप अपनी tongue को थोड़ा सा बेंड करके ऊपर लगा करके देखिए, बिल्कुल ऊपर टच करना है, पीछे नहीं लेके जाना है tongue को। जस्ट आप अपनी जीभ को, tongue को थोड़ा सा बेंड कीजिए और ऊपर की तरफ लगाइए इसको, और वहाँ पर आपको हार्डनेस फील होगी। अपनी tongue को ऊपर की तरफ टच कीजिए और आपको एक हार्ड हार्ड नजर फील होगा, बिल्कुल हार्ड होगा, उसे हम हार्ड पैलेट बोलते हैं, जैसे कि नाम है hard palate. Then soft palate कौन सा है? अगर जीभ को थोड़ा सा पीछे ले जाएंगे तो वहां पर आपको बिल्कुल सॉफ्ट लगेगा। आप दोनों का कंपैरिजन करके देखिए, hard palate and soft palate. जो पीछे है उसे सॉफ्ट पैलेट बोलते हैं और जो tongue के बिल्कुल ऊपर होता है उसे हम हार्ड पैलेट बोलते हैं। तो आपने ये डायग्राम भी बनाना है। एंड mouth को हम ओरल कैविटी भी बोलते हैं। ओरल कैविटी मीन्स इसके अंदर बहुत सारे ऑर्गन्स आ रहे हैं, जैसे कि lips, cheeks, hard palate, soft palate, तो ये सारे इसके अंदर आते हैं, यानी कि काफ़ी सारे इसमें इन्वॉल्व हैं। तो इसमें क्या क्या आता है? लिप्स, इसे हम लेबिया भी बोलते हैं। प्रोटेक्ट द इंटीरियर ओपनिंग, तो ये क्या करता है? लिप्स का क्या काम है? ये प्रोटेक्ट करता है, यानी कि बाहर का जो भी हम कुछ भी खाना खाते हैं, ये लिप्स क्या है, एक प्रोटेक्शन की तरह वर्क करता है। Then cheeks form the lateral wall. Cheeks क्या कर रहा है? एक लेटरल वॉल, यानी कि जो साइड वाली वॉल बनाता है। Hard palate form the interior roof, तो हार्ड पैलेट क्या है? ये इंटीरियर रूफ है, जो ऊपर की तरफ जो रूफ एक छत की तरह ये काम करता है। उसके बाद आता है soft palate form the posterior roof. ये क्या है? बिल्कुल पीछे की रूफ बनाता है, छत बनाता है। Vulva fleshy projection of the soft palate. Vulva क्या है? एक प्रोजेक्शन है, बिल्कुल सॉफ्ट पैलेट की तरह होता है, बिल्कुल आपको सेंटर में नजर आएगा, बिल्कुल ऊपर की तरफ होता है और सेंटर में होता है ये। उसके बाद आता है प्रोसेस ऑफ mouth, यानी कि इसका फंक्शन क्या है, क्या वर्क क्या करता है mouth. मस्टिकेशन यानी कि chewing of the food, food को चबाने में, उसको बिल्कुल ब्रेक डाउन करने में हेल्प करता है। Mixing masticated food with saliva, और जब ये मस्टिकेशन होता है यानी कि जो भी च्यूइंग करते हैं उसके अंदर क्या होता है, सलाइवा मिक्स हो जाता है। Then initiation of the swallowing और बाय द tongue, और ये tongue की हेल्प से होता है। Allowing for the sense of taste, और इसको टेस्ट को बनाने में भी ये हेल्प करता है। उसके बाद आता है हमारा tongue. Muscular organ form manipulating and moving food in the mouth and aid in swallowing of the food. तो tongue का क्या काम होता है? फूड को मूव करने में, आगे पीछे करने में tongue का वर्क होता है। तो जैसे भी भोजन चबाया जाता है तो tongue उसको क्या करती है, आगे फॉरवर्ड कर देती है। देन उसको स्वेलिंग करने में ये भी ये हेल्प करती है। Containing the taste bud कीमोरिसेप्टर मीन्स ये एक टेस्ट को भी क्रिएट करती है, यानी कि हमें जो टेस्ट का पता चलता है टंग की हेल्प से हमें टेस्ट का पता चलता है, यानी कि इसके अंदर क्या है, कीमोरिसेप्टर वर्क करते हैं। और टंग के लिए आपने ये डायग्राम बनाना है। इसमें है duct of the salivary gland, यहाँ से क्या है, जो सलाइवा है ये निकलता है और फूड में मिक्स हो जाता है। ये है लोअर लिप्स एंड ये जो डिवाइड कर रहा है टंग को जो टू पार्ट्स में, ये देखिए पूरा पार्टीशन इसमें ये दिखाता है, इसे हम फ्रीनुलम भी बोलते हैं। उसके बाद inferior surface of the tongue, ये क्या है, inferior surface of the tongue. तो ये डायग्राम भी आप बना सकते हैं। Then feature and the function of the tongue, help grind food into the balls and contain the part, uh, partially digested food and saliva. Means ये क्या करता है, फूड को बिल्कुल ग्राइंड करने में हेल्प करता है और डाइजेशन में या फिर सलाइवा मिक्स करने में ये हेल्प करता है। Help from the word and its sensory organ for taste. और टंग का क्या काम है, ये हमें वर्ड्स बनाने में हेल्प करता है। जो भी हम बोल पा रहे हैं ये हमारे टंग की हेल्प से हो रहा है, क्योंकि ये हमें वर्ड्स बनाने में हेल्प करता है, यानी कि शब्दों को बनाने में ये हमारी मदद करता है। और सेंसरी वर्क भी करता है, यानी कि टेस्ट का हमें बताता है, ठीक है, खट्टा मीठा हमें किससे पता चलता है, हमें इस टंग की वजह से पता चलता है। देन थ्री सरफेस फीचर होते हैं इसमें। फर्स्ट है इसमें filiform papilla, roughness and grind. जो ऊपर का सरफेस जैसे कि हम देखते हैं अपनी टंग पर, वो क्या है, रफनेस होती है। Then fungiform papilla containing the taste buds, और ये क्या काम करता है, टेस्ट बड का काम करता है। Then circumvallate papilla contain the taste bud, तो इसका भी क्या काम है, टेस्ट को बताने में या फिर सेंसरी वर्क करने में ये हेल्प करता है। इसके बाद आता है हमारा teeth. Teeth are embedded in the alveoli और socket of the alveolar ridge of the mandible and maxilla. तो teeth क्या है, बिल्कुल ही सॉकेट की तरह लगे होते हैं, जैसे कि हम अपने teeth को ऑब्जर्व कर सकते हैं कि सॉकेट की तरह लगे होते हैं। ये मैंडिबल और मैक्सिला दोनों से जुड़े होते हैं। मैंडिबल क्या है हमारा नीचे का जो, और मैक्सिला ऊपर जो हमारे अपर लिप्स हैं इसके, इसे हम बोलते हैं maxilla. Babies are born with the two set और dentitions, the temporary और deciduous teeth and the permanent teeth. और जब बेबी जब बोर्न होता है वो उसके टू सेट्स होते हैं, जैसे कि डेंटिस या इन्हें हम क्या बोलते हैं, टेम्पोररी teeth भी बोलते हैं और डिसाइडियस भी teeth भी बोलते हैं, और, और इसमें परमानेंट teeth भी होते हैं। There are the twenty temporary teeth, ten in each jaw. Means 20 जो है वो टेम्पररी teeth होते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि बच्चों के teeth क्या है, टूट जाते हैं और फिर से हो जाते हैं, तो वो क्या है, टेम्पररी teeth होते हैं। और टेन टेन का जो है वो सेट होता है, ऊपर टेन होते हैं और नीचे भी टेन होते हैं। They begin to erupt when the child is about a six month old. तो ये क्या इंटरप्ट होने शुरू हो जाते हैं जब एक बच्चा जो वो छः महीने का होना शुरू हो जाता है। Should all be present by the twenty four month, और सारे जो उसके teeth हैं बेबी के वो चौबीस महीने के अंदर उसके आने शुरू हो जाते हैं। Then permanent teeth begin to replace the deciduous teeth in the sixth year of the age and this uh, dentition consisting of the thirty two teeth. जो परमानेंट teeth होते हैं कि हमने देखा होगा कि जब बच्चा छः या सात साल का होता है तो उसके teeth जो है टूटने शुरू हो जाते हैं और वहाँ पर क्या है परमानेंट teeth उसके आने शुरू हो जाते हैं, यानी कि डिसीजियस teeth जो है वो टूट जाते हैं और परमानेंट teeth आने शुरू हो जाते हैं। और इसका सेट कितना होता है, थर्टी टू teeth का सेट होता है। Then function of teeth, teeth have the different shape depending upon their function. तो teeth का क्या है, अलग अलग हर किसी के अलग अलग शेप होती है और अलग अलग फंक्शन होते हैं। Incisor and canine teeth are the cutting teeth. जो इंसीजर एंड कैनियन teeth होते हैं ये क्या है, कटिंग के लिए, यानी कि कोई भी चीज़ हम खाते हैं उसको ब्रेक डाउन करने में ये हेल्प करते हैं। And are use for biting of piece of food. और फूड क्या करता है, फूड को जो भी चीज़ हम पहले खाते हैं उसको बाइट करने में, तोड़ने में इसकी हेल्प करता है। Where the premolar and the molar teeth with broaded flat surface. जो प्रीमोलर और द मोलर teeth होते हैं वो क्या है, फ्लैट सरफेस के होते हैं। Are use for the grinding और च्यूइंग फूड। और इस, इसका क्या काम होता है, बिल्कुल ग्राइंड करने में, यानी कि उस भोजन को बिल्कुल ही छोटे महीन टुकड़ों में बांट करने में उसको ये हेल्प करते हैं। तो ये देखिए, ये है स्कल हमारा, और ये सबसे जो अपर जो लिप्स होते हैं, यहाँ पर हमारे लिप्स प्रेजेंट होते हैं और इसके ऊपर के पार्ट को हम मैक्सिला बोलते हैं। और ये फ्रंटल teeth होते हैं, इन्हें हम इंसीजर teeth बोलते हैं, और जो साइड में होते हैं उसे हम कैनियन teeth बोलते हैं। एंड ये ये है हमारे नीचे के प्रीमोलर, एंड लास्ट के जो teeth होते हैं इसे हम बोलते हैं मोलर teeth. एंड जो लास्ट वाले हमारा जो ये जॉ है इसे हम मैंडिबल बोलते हैं। तो अगर आप ये डायग्राम भी बनाना चाहें तो बना सकते हैं। एनाटमी में जितना अगर आपका डायग्राम के थ्रू अगर आप एक्सप्लेन करते हैं तो उतने आपको मार्क्स भी अच्छे मिलते हैं। तो जितना हो सके कोशिश कीजिए डायग्राम बनाने की।
Teeth का हम एक और डायग्राम देख लेते हैं। ये देखिए सेकंड डायग्राम है, इसमें ये हमारा नीचे का जो है इससे आप थोड़ा सा और अच्छे से समझेंगे। फ्रंटल teeth जो है हमारे ये है इंसीजर teeth, उसके बाद कैनियन teeth और ये उसके बाद प्री मोलर teeth. यहाँ पर क्या है, छोटे बिल्कुल जो भोजन हम खाते हैं यहाँ से हमारे भोजन की कटिंग होती है, छोटा छोटा हम करते हैं। उसके बाद यहाँ पर जब भोजन आता है उसको हम ग्राइंड कर देते हैं, बिल्कुल जब हमारा भोजन जो है फूड पाइप में जाने के लिए रेडी हो जाता है तो यहाँ पर हमारा वो भोजन बिल्कुल ही छोटा ब्रेक डाउन हो जाता है। इसके बाद आता है हमारा structure of the teeth. Although the shape of the different teeth vary, the structure is the same and the consist of, जैसे कि शेप जो है हर teeth की अलग अलग होती है लेकिन उसका स्ट्रक्चर जो है वो ऑलमोस्ट सभी का सेम होता है। तो फर्स्ट इसमें क्या आता है, the crown, the part that protrude from the gums, means ये कौन सा पार्ट है ये मैं आपको डायग्राम के थ्रू समझाऊंगी। Then second आता है root, the part embedded in the bone, जो कि बोन से जुड़ा होता है, यानी कि रूट से जुड़ा होता है, जड़ से जुड़ा होता है। Then third आता है इसमें neck, the slightly narrowed region where the crown merge with the root. और यहाँ पर क्या है, जब क्राउन रूट से जुड़ता है तो उसको हम नेक बोलते हैं, यानी कि ये वो रीजन है जहाँ पर क्राउन मर्ज हो रहा है रूट के साथ। तो ये देखिए इसका इंटरनल डायग्राम। तो यहाँ से पूरा यहाँ तक ये है हमारा रूट, यहाँ से पूरा जो कि हमें दिखाई नहीं देता है ये रूट है जहाँ से ये जुड़ा होता है, यानी कि बोन के साथ ये जुड़ा होता है। एंड उसके ऊपर ये आता है हमारा क्राउन, एंड ये क्या है हमारे गम्स, जिन्हें हम मसूड़े भी बोलते हैं, उनसे ये क्या है, यह जहाँ पर रूट और क्राउन दोनों मर्ज होते हैं, मिलते हैं, उसे हम नेक बोलते हैं। ठीक है, उसके बाद जो teeth के ऊपर का जो पार्ट होता है उसे हम इनेमल बोलते हैं, और उसके जो इंटरनल जो ये सेंसरी ऑर्गन्स होते हैं इसे हम डेंटाइन बोलते हैं। एंड इसकी जो आउटर कवरिंग है इंटरनली इसे हम सीमेंट बोलते हैं एंड डेंटाइन। तो ये था हमारा इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ teeth. तो आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope ये तीनों चीज़ें आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर आपको कोई <clears throat> doubt हो इसमें तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, तो मैं उसको क्लियर करने की कोशिश करूँगी। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम salivary gland, stomach and oesophagus को हम कवर करेंगे। So thank you for watching guys.